नमस्कार, मैं क्षितिजा देशमुख, बीसीएन न्यूज के प्रदेश की खबरों में आप सभी का स्वागत है। तो डालते एक नजर आज के प्रदेश की खबरों पर। तो छतरपुर के हरपालपुर के बाद सुजारा डैम से पानी धसान नदी में यूपी के हिस्से का पानी छोड़े जाने से एमपी के किसान के खेत में जलभराव की स्थिति बन गई है। दरअसल बाद सुजारा से यूपी के हिस्से का पानी छोड़ने से हरपालपुर के तीन गांव कैथोकर, सरसेड़, चरपन गांव के कई किसानों के फसल पानी छोड़ने से बर्बाद हुई। बांध सुजारा डैम का पानी धसान में बढ़ने से गांव के आसपास भराव क्षेत्र में पानी भर गया। आलम यह है कि फसलें खराब हो रही है। कई किसानों को अपने खेतों में जाने के लिए नाव का सहारा लेना पड़ता है। ऐसी स्थिति पहली बार नहीं हुई, हर साल ऐसी ही स्थिति है। इन गाँव के किसानों के साथ होती है, लेकिन जलभराव से प्रभावित किसानों को अब तक किसी भी तरह की राहत नहीं मिली और एक बार फिर वही स्थिति निर्मित हुई। वहीं प्रशासन अपनी दलील देकर पल्ला झाड़ लेता है।
पूर्व में भी ऐसी कई दो तीन बार घटनाएँ हुई हैं। बाँध सुजारा से बाँध तोड़े जाने पानी छोड़े जाने पर कुछ क्षेत्र डूबने आ जाता है। सामान्यतः जाँच में पाया गया है कि किसान जो डूब क्षेत्र की भूमि खाली होती है उसमें फसल बो लेते हैं, उसी में वापस पानी भरने से क्षति होती है। फिर भी इसकी जाँच कराई जाएगी और यदि नियमानुसार उनकी क्षति होना पाई जाएगी तो आरबीसी छः चार के अंतर्गत सहायता दिलाई जाने की कार्रवाई की जाएगी।
ये समस्या है कि पिछले दो तीन साल पहले भी भर दिया था पानी, पूरी फसल डूब गई थी, कुछ नहीं मिला इसमें। और अब भी बीज कहीं से दूसरे के यहाँ से ले रहे, खाद आद की व्यवस्था बना रहे, अब फिर से भर दिया उन्होंने पानी, पूरी फसल नष्ट है। अब बताओ कहाँ से हम किसी को दूसरे को बीज भी देना है, हमें कहाँ से कैसी व्यवस्था बनाएँगे हम लोग।
बीसीएन न्यूज के लिए छतरपुर एमपी से राजेंद्र सिंह की रिपोर्ट। खंडवा के रैक पॉइंट से कृषि उपज मंडी परिसर अजन को प्राप्त इफ्को कंपनी के यूरिया खाद की बोरी में निर्धारित मात्रा से कम यूरिया खाद निकलने पर कलेक्टर शिवराज सिंह वर्मा ने प्रबंधक संचालक मध्य प्रदेश राज्य सहकारी विपणन संघ मर्यादित भोपाल को पत्र लिखकर उचित कार्रवाई करने की बात कही है। साथ ही कलेक्टर ने खंडवा रैंक के पॉइंट से 600 बैग यूरिया का वापस खंडवा रैंक पॉइंट पर लौटने के भी निर्देश दिए। ज्ञात हो कि किसानों की शिकायत पर कलेक्टर ने जिला विपणन अधिकारी को पत्र भेजकर अजंड मंडी परिसर में उतारी गई सभी बोरियों की तौल कराई गई, जिसमें ज्ञात हुआ कि बोरी निर्धारित 45 किलो की मात्रा से 3 से 4 किलो तक यूरिया खाद हर बोरी में कम है। बीसीएन न्यूज के लिए मध्य प्रदेश से अभिषेक जाधव की रिपोर्ट। प्रदेश सरकार एवं प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा के गुंडे एवं अपराधियों से भयमुक्त प्रदेश के लिए चलाए जा रहे अभियान के तहत पुलिस अधीक्षक अमन सिंह राठौर एवं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक कमल मौर्य, प्रदेश सरकार एवं प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा के गुंडे एवं अपराधियों से भयमुक्त प्रदेश चलाए जा रहे अभियान के तहत पुलिस अधीक्षक अमन सिंह राठौर एवं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक कमल मौर्य व एसडीओपी सुमित अग्रवाल के निर्देश में दतिया कोतवाली टीआई रत्नेश यादव की एक बार कार्रवाई 8000 का इनामी बदमाश आदिल खान सन ऑफ महबूब खान को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया। पत्रकार चर्चा के दौरान टीआई रत्नेश यादव ने बताया कि पकड़े गए अपराधी दो अपराधों में वांछित था और 8000 का इनाम भी घोषित था।
आदिल खान सनाफ महबूब खान है, जो यहाँ कोतवाली में दो अपराध थे, उनमें वांछित था। ये इसने न्यायालय में सरेंडर किया, उस पर पीआर लिया गया था, जिसमें एक मामला है दो सौ अठारह बटा बीस, जिसमें चोरी का मामला था, जिसमें करीब तीन सौ पेटी शराब चोरी गई थी, उसमें ये अंतिम आरोपी था, उसमें इसकी गिरफ्तारी हो गई है। और एक अपराध और तीन सौ छिहत्तर डी का था, जिसमें दो सौ इक्यासी बटा बीस अपराध क्रमांक है, इसमें भी इस आरोपी की इसमें नाम घोषित था, इसमें वांछित था, इसमें भी इसकी गिरफ्तारी की गई। आज इसे पीआर के पश्चात माननीय न्यायालय में पेश करा दिया गया है।
दतिया से बीसीएन न्यूज के लिए लोकेश मिश्रा की रिपोर्ट। मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान के भूमाफिया अतिक्रमणकारियों को लेकर दिए गए संदेश का गुनौर प्रशासन पर खासा असर देखने को आज मिला। बरसों से कुंभकर्णी निद्रा में सोया गुनौर प्रशासन आखिरकार जागा एवं ग्रामीणों की शिकायत पर दलबल के साथ सीली अतिक्रमण स्थल पर जाकर अतिक्रमणकारियों पर आखिरकार बुलडोजर चलाया गया। वहीं इस स्मशान भूमि एवं तालाब को अतिक्रमण मुक्त कराए जाने पर गुनौर एसडीएम व एसडीओपी पीयूष मिश्रा की कार्रवाई को लोगों ने जमकर तारीफ की। साथ ही लोगों ने गुनौर को अतिक्रमण मुक्त बनाने की बात भी कही। बता दें कि अतिक्रमणकारियों को लेकर गुनौर काफी सुर्खियों में बना हुआ है। आखिरकार प्रशासन की इस कार्रवाई से लोगों में आशा की किरण दिख रही है। स्मशान भूमि से अतिक्रमण हटाया गया और जेसीबी मशीन से पिल्लर भी ढहाए गए। मीडिया की खबर पर प्रशासन ने संवेदनशीलता दिखाई है। गुनौर के सिल स्थित स्मशान भूमि में तार बाउंड्री तोड़कर दबंग अतिक्रमणकारियों द्वारा अतिक्रमण करते हुए सीमेंट कंक्रीट के पिलर खड़े कर उक्ताशय की खबर गुनौर के मीडिया कर्मियों द्वारा प्रमुखता से प्रकाशित की गई थी, जिस पर संज्ञान लेते हुए गुनौर के प्रशासनिक अमले द्वारा सात जनवरी को अवैध निर्माण को जेसीबी से ढहाते हुए स्मशान भूमि को अतिक्रमण मुक्त किया गया है। स्मशान भूमि को अतिक्रमण मुक्त करने में एसडीएम सुरेश गुप्ता, एसडीओपी पीयूष मिश्रा, तहसीलदार सुश्री दिव्या जैन, नायब तहसीलदार आकाश नीरज, थाना प्रभारी एपी सिंह बघेल, राजस्व निरीक्षक हल्का पटवारी सहित स्थानीय पुलिस बल का सराहनीय योगदान रहा। बीसीएन न्यूज के लिए जनपद पन्ना से कैलाश पांडे की रिपोर्ट। मध्य प्रदेश सरकार एवं प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा के द्वारा प्रदेश में चलाए जा रहे मादक पदार्थ एवं नशा मुक्त प्रदेश अभियान के तहत दतिया कलेक्टर संजय कुमार एवं पुलिस अधीक्षक अमन सिंह राठौर के सहयोग एवं जिला आबकारी अधिकारी सुश्री निधि जैन के नेतृत्व में दतिया आबकारी विभाग की एक और अवैध शराब माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई की गई है।
मुखबिर सूचना पर सेवड़ा पुलिस के सहयोग से मुबारकपुर कंजर डेरा पर दी गई दबिश के दौरान चार किलोग्राम गुड़, लाहन एवं डेढ़ सौ बल्क लीटर हाथ भट्टी शराब एवं बनाने के उपकरण 21 नीले ड्रम जब्त किए गए, जिसकी कुल राशि दो लाख तिरसठ हजार तीन सौ रुपया की गई है। दतिया शहर को नशा मुक्त व अवैध शराब की रोकथाम के लिए निरंतर कार्रवाई की जा रही है। इस कार्रवाई के दौरान के एल भगोरा सहायक जिला आबकारी अधिकारी अनिरुद्ध खानवलकर, आबकारी उपनिरीक्षक शिशिर दास, थाना प्रभारी सेवड़ा, आबकारी आरक्षक संजय शर्मा, अवधेश भदौरिया, जानकी कुशवाहा आबकारी वाहन चालक एवं सेवंडा पुलिस की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। सेवंडा जिला दतिया मध्य प्रदेश से BCN news के लिए लोकेश मिश्रा की रिपोर्ट। मध्य प्रदेश सरकार एवं प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा के दिशा निर्देश में अन्न उत्सव संपूर्ण मध्य प्रदेश में प्रारंभ हुआ, जिस पर प्रतिक्रिया करते हुए दतिया कलेक्टर संजय कुमार ने कहा कि इससे ग्रामीण क्षेत्रों की जनता एवं गरीब जनता तक राशन का वितरण हो पाए, जिसका उद्देश्य गरीब परिवारों तक राशन पहुंचाना है। साथ ही दतिया कलेक्टर संजय कुमार ने कहा कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा अन्न उत्सव का एक महत्वपूर्ण पहल है और इस योजना को सफल बनाने जिला प्रशासन की प्राथमिकता है, जिसके लिए प्रशासन अपने कार्यों को लेकर तत्पर रहे। BCN news के लिए दतिया से लोकेश मिश्रा की रिपोर्ट। BCN news के प्रदेश के खबरों में वक्त चला है यही रुकने का। ताज़ा खबरें देखने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।